पिताजी पिताजी, आज मैं भी आपके साथ खेत में चलूँगा। अच्छा, क्या करेगा तू मेरे साथ खेत में चलकर? आज तुझे स्कूल नहीं जाना क्या? नहीं पिताजी, आप भूल गए क्या? आज तो मेरी छुट्टी है, आज संडे है। अरे हाँ, ये तो मैं भूल ही गया। कोई बात नहीं पिताजी, चलिए ना हम दोनों खेत में चलते हैं। आज मैं हमारे खेत में खूब सारे टमाटर तोड़कर लाऊँगा। मेरा आज माँ के हाथ की बनी टमाटर की चटनी खाने का बहुत मन कर रहा है। माँ, जब तक मैं पिताजी के साथ खेत जाकर टमाटर तोड़कर लाता हूँ, तब तक तुम मेरे लिए दाल भात और आलू का चोखा बना दो। उसके साथ मैं टमाटर की चटनी खाऊँगा।
अच्छा, देखो तो कैसे सुबह सुबह फरमाइश कर रहा है। चल ठीक है, तू खेत में जाकर टमाटर ले आ, तब तक मैं बाकी का खाना तैयार करती हूँ। राजू अपने पिताजी के साथ टमाटर के खेत में जाता है। उनके टमाटर के खेत में बहुत अच्छी टमाटर की फसल उगी थी, जिसे देखकर राजू बहुत खुश हो जाता है।
अरे वाह पिताजी, हमारे खेत में तो बहुत अच्छी टमाटर की फसल उगी है। देखो तो हमारा खेत लाल लाल टमाटरों से कितना सुंदर लग रहा है। लेकिन पिताजी, आपने पूरे खेत में सिर्फ टमाटर ही क्यों उगाए हैं? इसके साथ आप आलू भी उगाते तो मैं अपने खेत के आलुओं से ही माँ से आलू का चोखा बनवाता। अच्छा, अगर ऐसी बात है तो मैं इस बार टमाटर के साथ साथ आलू की भी फसल लगा लूँगा। फिर तू खेत के आलुओं से जी भर कर आलू का चोखा खाना। लेकिन अभी तू जल्दी से खेत से टमाटर तोड़ कर ले जा, तेरी माँ तेरा घर पर इंतजार कर रही होगी। अरे हाँ, मैं तो भूल ही गया।
राजू खेत से टमाटर तोड़ने के लिए खेत के अंदर जाता है, लेकिन वो जैसे ही टमाटर को तोड़ने लगता है तभी उसे वहां पर एक आवाज आती है।
अरे जरा तुम हमें आराम से तोड़ो, अगर तुम हमें इस तरह तोड़ोगे तो हमें चोट लग जाएगी। अरे ये आवाज कहाँ से आई? यहाँ पर तो मेरे अलावा और कोई है भी नहीं। अरे तुमसे किसने कहा कि यहाँ पर तुम्हारे अलावा कोई और नहीं है? देखो मैं यहाँ पर हूँ। अरे फिर से वही आवाज, यहाँ पर तो मैं हूँ और पिताजी हैं, लेकिन पिताजी तो वहां पर खड़े हैं और पिताजी की तो आवाज भी ऐसी नहीं है। फिर ये कौन बोल रहा है? कहीं नहाते हुए मेरे कान में पानी तो नहीं चला गया? दिन में मेरे कान बजने लगे। तुम्हारा कोई कान वान नहीं बज रहा, जरा इधर देखो, मैं हूँ जादुई टमाटर। तुम कब से मुझे खींच खींच कर तोड़ने की कोशिश कर रहे हो? मुझे जरा आराम से तोड़ो, मुझे चोट लग जाएगी।
ये बात सुनकर राजू जैसे ही नीचे की तरफ देखता है तो उसे वहां पर जादुई टमाटर दिखाई देता है, जिसके प्यारे प्यारे हाथ पैर और गोल मटोल आंखें थी। उसे देखकर राजू उसे देखता ही रह जाता है।
हे भगवान, ये कैसा टमाटर है? मुझे तो टमाटर से ज्यादा ये कोई भूत लग रहा है। भला टमाटर के भी हाथ पैर होते हैं क्या? ऊपर से ये मुझसे बात भी कर रहा है। अरे अरे, मैं कोई भूत नहीं हूं। मैंने तुमसे कहा ना कि मैं जादुई टमाटर हूं।
एक बार रानी परी धरती लोक पर घूमने आई थी तो वो मुझे अपने साथ लेकर आई थी। तब उन्होंने धरती लोक पर बहुत सारे लोगों की मदद करने के लिए सोचा तो उन्होंने मुझसे कहा कि तुम इन सभी लोगों की मदद करो। उसके बाद तुम्हें जब भी कोई नेक इंसान मिले तो तुम उसके साथ चले जाना। जब धरती लोक पर तुम्हारा समय पूरा हो जाएगा तो तुम परिलोक में वापस आ जाओगे। अच्छा, अगर तुम्हें धरती लोक पर रानी परी ने छोड़ा तो तुम हमारे खेत में कैसे उगाए? ये लंबी कहानी है, चलो मैं तुम्हें सुनाता हूँ।
कुछ महीने पहले की बात है, गर्मियों के दिन थे। रमेश अपने खेत के लिए बीज लाने घर से निकल रहा था।
सुनो सावित्री, मैं बीज लेने शहर जा रहा हूँ, तुम मुझे पानी की दो बोतल भर के दे दो।
दो पानी की बोतल? लेकिन वो क्यों? आप तो रास्ते में ज्यादा पानी पीते भी नहीं हो। एक बोतल लेकर जाते हो, वो भी आधी ही खाली हो पाती है।
हाँ मैं जानता हूँ, लेकिन अब गर्मियां बहुत बढ़ गई हैं और वैसे भी गांव से शहर जाने के रास्ते में जंगल पड़ता है। वहां पर बहुत से पक्षी गर्मी में प्यास से परेशान हो जाते हैं, इसीलिए मैं वहां से लौटते हुए अक्सर उन्हें पानी पिला देता हूँ। इससे मेरे मन को बड़ी शांति मिलती है।
अच्छा अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है। मैं अभी आपके लिए दो बोतल पानी लेकर आती हूँ और पक्षियों के खाने के लिए थोड़ा सा दाना भी आपको बांध कर दे देती हूँ। सावित्री उसे दो बोतल पानी और पक्षियों के खाने के लिए दाना भी एक पोटली में बांध कर दे देती है। रमेश शहर पहुंचकर खेत के लिए बीज ले लेता है। वो जब जंगल के रास्ते से गांव वापस आता है तो एक चिड़िया उड़ती हुई उसके पास आती है। उसे अपने पास आते देखकर रमेश समझ जाता है कि जरूर इस चिड़िया को प्यास लगी है।
आजा आजा प्यारी चिड़िया, मुझे पता है तुझे प्यास लगी है। ये देख, मैं तेरे लिए घर से ही पानी लेकर आया हूँ।
रमेश की बात सुनकर चिड़िया बहुत खुश होती है। तभी रमेश अपने झोले में से एक कटोरी निकालता है और उसमें पानी भर देता है। तभी जंगल से बहुत सारे पक्षी निकलकर उस कटोरी से पानी पीने लगते हैं।
रुको रुको, मैं तुम्हारे लिए खाने के लिए दाना भी लाया हूँ और तुम जानते हो ये दाना तुम्हारे लिए सावित्री ने भेजा है। मैं अभी तुम सबको दाना डाल देता हूँ।
रमेश सभी पक्षियों के लिए दाना डालता है। उसी खेत में जादुई टमाटर भी बैठा हुआ था। वो रमेश को सभी पक्षियों को पानी पिलाते हुए और दाना डालते हुए देखता है तो उसे बहुत खुशी मिलती है।
ये तो बड़ा नेक इंसान है। जब से मैं धरती लोक पर आया हूं तब से मैंने ऐसे किसी भी इंसान को नहीं देखा, लेकिन ये इंसान बाकी सबसे अलग है। रानी परी ने मुझसे कहा था कि तुम्हें जब भी कोई नेक इंसान दिखाई दे तो तुम उसके साथ चले जाना। मेरा मन भी इसके साथ जाने को कर रहा है, तो अब मैं जंगल में अपना स्थान छोड़कर इसके साथ साथ चल देता हूँ।
रमेश की नेकी देखकर जादुई टमाटर उसके पीछे पीछे चलने लगता है।
तभी थोड़ी दूर चलने के बाद रमेश को रास्ते पर एक बूढ़ी औरत दिखाई देती है, जो उसे आवाज़ लगा रही थी। बेटा, अगर तुम्हारे पास खाने के लिए कुछ है तो मुझे दे दो। मुझे बहुत ज़ोर से भूख लगी है। मैंने कल से कुछ भी नहीं खाया है। इस उम्र में अब मुझसे काम नहीं होता, वरना मैं खुद ही काम कर कर कुछ खा लेती। सुबह से लोगों से खाने के लिए मदद मांग रही हूँ, लेकिन कोई भी मेरी मदद नहीं कर रहा।
कोई बात नहीं अम्मा, मेरे पास अभी खाने के लिए तो कुछ नहीं है, लेकिन मैं यहाँ आसपास से आपके लिए खाने के लिए कुछ लेकर आता हूँ। आप यहीं रुकिएगा।
ठीक है बेटा। रमेश वहाँ पर खाने पीने की कोई दुकान ढूँढने लगता है। तभी उसे वहाँ पर एक छोले कुलचे का ठेला दिखाई देता है।
भैया, एक प्लेट में छोले कुलचे, नहीं नहीं, दो प्लेट छोले कुलचे दे दीजिए, एक प्लेट खाने के लिए और एक प्लेट पैक कर देना। जी भैया, अभी करता हूँ।
रमेश छोले कुलचे पैक करवा कर उस बूढ़ी औरत के पास ले जाता है।
ये लीजिए अम्मा, यहाँ पर आसपास में खाने के लिए बस छोले कुलचे का ही ठेला था, इसीलिए मैं आपके लिए छोले कुलचे ले आया। ये छोले कुलचे आप खा लीजिएगा, ठीक है? और ये बाकी एक प्लेट छोले कुलचे जब आपको भूख लगे तो आप बाद में खा लेना।
तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद बेटा। आज के समय में तुम जैसे नेक इंसान कहीं नहीं मिलते। तुमने मेरे एक वक्त की नहीं, बल्कि दो दो वक्त के खाने के बारे में सोचा। भगवान तुम्हें हमेशा खुश रखे, सदा तरक्की दे।
धन्यवाद अम्मा, आप खाना खा लीजिए, अब मैं चलता हूँ। ये तो सचमुच बड़ा ही नेक दिल इंसान है। इसने सिर्फ पक्षियों का ही ख्याल नहीं रखा, बल्कि इस बूढ़ी अम्मा को भी खाना खिलाया। अब तो मैं जब तक धरती पर रहूंगा तब तक इस आदमी के साथ ही रहूंगा। अच्छा, तो तुम इस तरह हमारे खेत में आ गए, लेकिन अगर तुम्हें पिताजी के साथ आना था तो तुम हमारे घर में भी तो आ सकते थे। मैं आ तो सकता था, लेकिन कभी रमेश से बात करने का मौका नहीं मिला। वो हमेशा काम में व्यस्त रहता है। आज तुम यहाँ पर आए हो तो मुझे तुमसे बात करने का मौका मिला। अगर तुम चाहते हो तो मुझे अपने घर ले जा सकते हो, मैं वहां तुम्हें अपना जादू दिखाऊंगा।
राजू जादुई टमाटर को लेकर अपने घर की ओर निकलता है। तभी उसे रास्ते में एक बूढ़ा आदमी दर्द से कहराते हुए दिखाई देता है।
अरे दादाजी, क्या हो गया? आप इस तरह दर्द से क्यों कर रहे हैं? क्या बताऊं बेटा, एक तो पहले से इस बुढ़ापे में मेरे जोड़ों में इतना दर्द रहता है, ऊपर से पिछले हफ्ते बारिश हुई तो कीचड़ में मेरा पैर फिसल गया, मेरे पैर में चोट लगी है, मुझे बड़ा दर्द हो रहा है। जादुई टमाटर, मुझे इन बूढ़े दादाजी को इस तरह दर्द में देखना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। क्या तुम इन्हें ठीक कर सकते हो? क्यों नहीं राजू, मैं अभी इनको ठीक कर देता हूँ।
जादुई टमाटर अपने जादू से बूढ़े दादाजी के दर्द को बिल्कुल ठीक कर देता है। तो वो बूढ़े दादाजी वहां से बहुत खुश होकर जाते हैं।
मुझे तो लगा था कि सिर्फ़ रमेश ही नेक इंसान है, लेकिन तुम भी अपने पिता की तरह बड़े ही रहम दिल वाले हो। तुम भी किसी को परेशानी में देख नहीं सकते। मैं तुम सबसे बहुत खुश हूँ, इसीलिए तुम मुझसे जो भी चाहो वो मांग सकते हो। नहीं नहीं जादुई टमाटर, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। बस जब भी किसी को मदद की ज़रूरत हो तो हम दोनों उसकी मदद कर सकें। मुझे तो सिर्फ़ इतना ही चाहिए। और हाँ, तुम हमेशा हमारे साथ रहना। अगर यही तुम्हारी इच्छा है तो ठीक है राजू, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा।
इसी तरह बात करते हुए वो दोनों घर पहुँचते हैं, लेकिन जादुई टमाटर जैसे ही उनके छोटे से घर के अंदर अपने कदम रखता है, वैसे ही उनका घर बहुत बड़े आलीशान घर में बदल जाता है। टमाटर उनकी नेक दिली देखकर उन्हें बहुत सारा धन देता है, जिसके बाद रमेश गाँव का सबसे अमीर आदमी बन जाता है। लेकिन गाँव का सबसे अमीर व्यक्ति बनने के बाद भी उसके अंदर जरा भी अहंकार नहीं आता और वो जादुई टमाटर की मदद से मिले धन से सभी गाँव वालों की बहुत मदद करता है।
सारी जादुई सब्जियों ने 15 अगस्त बड़ी धूमधाम से मनाया। उसके बाद आने वाला था रक्षाबंधन। कुछ सब्जियाँ बहुत खुश थीं तो कुछ रक्षाबंधन के त्योहार से घबरा रही थीं। स्कूल में सारी सब्जियाँ रक्षाबंधन के त्योहार की ही बातें कर रही थी। तभी टीचर आ जाती है। देखो बच्चों, हम सबने 15 अगस्त बहुत धूमधाम से मनाया है। मैं चाहती हूँ कि इस बार रक्षाबंधन भी हम लोग बड़े धूमधाम से मनाएँ। इसलिए जितनी भी लड़कियाँ सब्ज़ी हैं, वो सारी की सारी राखी से एक दिन पहले ही राखियाँ लेकर आएँगी। ये सुनकर सारी फीमेल सब्जियों में खुशी की लहर दौड़ गई, लेकिन वहीं जो मेल सब्ज़ियाँ थीं, वो उदास हो गई।
मैं तो स्कूल ही नहीं आऊँगा। अगर मुझे मटर ने राखी बांधी तो नहीं नहीं बाबा, मैं तो बिल्कुल भी स्कूल नहीं आऊँगा। मैं उसे पसंद करता हूँ, मैं उससे राखी नहीं बंधवा सकता। अच्छा, तभी तुम्हारा चेहरा देखने लायक हो रहा था जब टीचर ने राखी के लिए बोला। <laughs> अरे यार, मुझे समझ में नहीं आता आखिर स्कूल में रक्षाबंधन बनवाने की क्या ज़रूरत है। हम लोग कोई सगे भाई बहन थोड़े ही होते हैं। पंद्रह अगस्त मनाओ, छब्बीस जनवरी, दिवाली, होली, ये सब त्योहार मनाने के होते हैं सबके साथ। पर राखी का त्योहार तो अपने बहन भाई के साथ ही मनाना चाहिए। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? तुम बिल्कुल सही कह रहे हो आलू। अब देखो मैं तोरी को बहन नहीं मानता। अगर उसने मुझे राखी बाँध दी तो यार मुझे तो सोचकर ही बड़ी घबराहट हो रही है। मेरी बात मानो, हम लोगों को रक्षाबंधन का त्योहार मनाना ही नहीं चाहिए। स्कूल में हम लोग आएँगे ही नहीं तो फिर ये लड़कियाँ राखी किसको बांधेंगी?
उधर कुछ लड़की सब्ज़ियाँ बड़ी खुश थीं, लेकिन कुछ मुँह उतार कर बैठी हुई थीं। मैं क्या करूँ? मेरे मम्मी पापा तो मुझे एक दिन की भी छुट्टी नहीं करने देंगे और मुझे राखी लेकर स्कूल आना पड़ेगा। मैं सबको राखी बाँध सकती हूँ, पर मैं आलू को राखी नहीं बांधूँगी। <laughs> मुझे पता था कि तू आलू को पसंद करती है, लेकिन उस दिन जब मैंने पूछा तो कैसे मना कर रही थी हम्म?
अब तो मैं भी चाहती हूँ कि आलू भी आए और तू भी आए। <laughs> तू मेरी दोस्त है या दुश्मन? सुन, मैं छुट्टी नहीं कर सकती, लेकिन तू मेरा एक काम करना, आलू को जाकर बोल दे उस दिन स्कूल ना आए। ना बाबा ना, मैं क्यों बोलने जाऊं? और अगर मैं उसे ये बात बोलूंगी तो तुम्हें मेरी एक बात माननी होगी। ठीक है, मैं तेरी सारी बातें मान लूंगी। तो ठीक है, रक्षाबंधन वाले दिन तू मुझे पार्टी देगी। ओह thank God, मुझे तो लगा कि तुम कहोगी कि मेरा होमवर्क कर दो। ये सुनकर भिंडी हंसने लगी। फिर वो आलू के पास जाती है। सुनो, मैं तुम्हारे लिए मटर का एक संदेशा लेकर आई हूँ।
हाँ हाँ बताओ, क्या संदेश लेकर आई हो?
मटर ने कहलवाया है कि तुम रक्षाबंधन वाले दिन स्कूल मत आना।
पर क्यों कहा उसने ऐसा?
<laughs> अब ये भी मुझे बताना पड़ेगा। तुम खुद समझदार हो, समझ जाओ। रक्षाबंधन है, वो नहीं चाहती कि तुम स्कूल आओ। ये सुनकर आलू बहुत खुश हो जाता है और वो भिंडी से कहता है कि जाकर मटर से कह दो कि मैं छुट्टी कर रहा हूँ। सब स्कूल में इस चीज को लेकर एक दूसरे से बातें कर रहे थे। वहीं एक सब्जी थी जो बहुत उदास बैठी हुई थी और उसका नाम था मूली। क्या हुआ? सारी सब्जियां रक्षाबंधन के लिए बात कर रही हैं और तुम यहाँ उदास बैठी हो, क्या कोई परेशानी है? हम्म, मेरा मन थोड़ा उदास हो गया है। यहाँ पर बेशक रक्षाबंधन बनता हो, लेकिन बाकी सबके घर में बहन भाई हैं, लेकिन मेरा तो कोई भाई नहीं है। और मैं सोच रही थी कि स्कूल में जिसको मैं राखी बांधूंगी, क्या वो सचमुच में भाई होने के सारे फर्ज अदा करेगा? नहीं, वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेगा। मैं चाहती हूँ कि जिसको भी मैं भाई बनाऊं वो दिल से मुझे अपनी बहन माने। मूली हंस पड़ती है और बहुत खुश हो जाती है। ओह मेरे भाई, मैं तुम्हें ही अपना भाई बनाऊंगी, खाली स्कूल के रक्षाबंधन पर नहीं, हमेशा के लिए। वो दोनों बड़े खुश थे। दोनों वहां से कर चल देते हैं और बाकी सारी सब्जियों को भी बता देते हैं कि वो दोनों भाई बहन बन गए हैं। स्कूल तो स्कूल, घर में भी रक्षाबंधन की तैयारियां शुरू हो गई थी।
माँ, मैं इस बार रक्षाबंधन पर बहुत सुंदर कपड़े खरीदूंगा और अपनी बहन को भी बहुत अच्छा गिफ्ट देना चाहता हूँ, जिसके लिए मैंने पैसे जमा किए हुए थे। मैं अपनी गुल्लक तोड़ना चाहता हूँ।
बेटा, गुल्लक तोड़ने की क्या जरूरत है, मैं तुझे पैसे दे दूंगी।
नहीं नहीं माँ, मैं बड़ा हो गया हूँ, अब तुमसे पैसे नहीं लूंगा। मैंने कहा ना, मैंने अपनी गुल्लक में पैसे जमा किए हुए हैं। इस बार जो कुछ भी मैं करूंगा अपने पैसों से करूंगा।
कद्दू की बात सुनकर उसकी माँ हंसने लगती है। उधर कुछ सब्जी सहेलियां मिलकर बाजार जाती हैं और राखियां पसंद करने लगती हैं। पूरा बाजार सुंदर सुंदर राखियों से सजा हुआ था। मिठाई की दुकानों पर भी तरह तरह की मिठाइयां रखी हुई थीं, जिन्हें देखकर वो सारी लड़कियां बहुत खुश थीं। वो एक दुकान पर जाकर राखियां पसंद करने लगती हैं। देखो देखो, कितनी सुंदर राखी है, मैं तो बस यही वाली लूंगी।
और ये देखो, मुझे ये हरे रंग वाली बहुत अच्छी लग रही है। तुम वो सब छोड़ो और इधर देखो देखो देखो, ये वाली कितनी सुंदर है। तभी वहां पर लड़के सब्जी भी आ जाते हैं और उन सबको राखियां खरीदते हुए देखकर उनसे कहते हैं कि हमारे लिए महंगी महंगी राखियां खरीदो। उनकी बात सुनकर सारी सब्जियां भी उनसे कहती हैं कि हमें भी महंगे महंगे गिफ्ट चाहिए। और नहीं तो क्या, त्योहार पर आजकल सभी लोग अच्छे अच्छे गिफ्ट की उम्मीद करते हैं, हमें भी उम्मीद है। ये सुनकर वो सारे लड़के सब्जियां वहां से चले जाते हैं और आपस में बात करते हैं कि अगर हमने राखी बंधवा ली तो हमें अच्छे गिफ्ट भी देने पड़ेंगे। अब वो लोग सब गिफ्ट की दुकान पर जाते हैं और वहां से उन सब के लिए गिफ्ट देखते हैं। देखते ही देखते दो तीन दिन निकल जाते हैं और रक्षाबंधन वाला दिन भी आ जाता है। सभी ने स्कूल को बहुत सुंदर सजाया हुआ था और अपनी क्लास को भी। शलगम टीचर जब क्लास में आती है तो सब सब्जियां खड़े होकर उसका अभिनंदन करती हैं। वाह बच्चों, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। तुम सब कितने प्यारे लग रहे हो और तुमने क्लासरूम को भी कितना सुंदर सजा रखा है। चलो तो फिर हम सब मिलकर रक्षाबंधन का त्योहार मनाते हैं। सारी लड़की सब्जियों ने तभी वहां पर अपने जादू से रंग बिरंगी रोशनी कर दी और अचानक से ही वो सब गायब हो गई। ये देखकर टीचर और सभी लड़के सब्जियां हैरान हो गए। थोड़ी ही देर में वो सारी सब्जियां वापस आई तो सब के सब लड़के बने हुए थी। अरे ये सब क्या है? इधर भी लड़के उधर भी लड़के, फिर ये रक्षाबंधन का त्योहार कैसे बनेगा? तुम सबने ये क्यों किया, जल्दी बताओ। टीचर, हमने सोचा कि हम रक्षाबंधन को थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग बनाते हैं। अब हम में से कौन क्या है ये लड़के बताएंगे। अरे वाह, ये तो और भी अच्छा हुआ। चलो लड़कों, बताओ इनमें से कौन सी सब्जी क्या है। ये सुनकर सभी लड़के सब्जियों का सर चकरा जाता है। फिर वो लोग उल्टे सीधे जवाब देने लगते हैं। तोरी को भिंडी और भिंडी को मूली बताने लगते हैं, जिससे वहां पर सारा माहौल खुशी का हो जाता है और वो सब लोग जोर जोर से हंस रहे थे। सब्जी अपने असली रूप में आ रही थी। वाह बच्चों, तुमने तो रक्षाबंधन के त्योहार को और भी इंटरेस्टिंग बना दिया। त्योहार का मतलब ही यही होता है कि हर जगह खुशी ही खुशी दिखाई दे। और उधर मटर सब सब्जियों में देख रही थी कि आलू तो नहीं आया है ना, और आलू घर पर आराम से बैठा हुआ था। फिर लड़के सब्जियों ने भी ऐसा ही किया, उन्होंने भी खुद को फीमेल बना दिया और फिर सारी सब्जियां उनमें से भी उन लड़के सब्जियों का नाम कभी सही तो कभी गलत ले रही थी। आखिर में सब लोगों ने आमने सामने बैठकर लड़की सब्जियों ने लड़के सब्जियों को टीका लगाया, उन्हें मिठाई खिलाई और उनके हाथों पर राखी बांधी। फिर उन लोगों ने जो भी गिफ्ट उनके लिए लेकर आए थे उन्हें दे दिए। उन सब में सबसे ज्यादा खुश मूली थी, जो कि उसे भाई मिल गया था, और पालक ने मूली को बहुत सुंदर गिफ्ट भी दिया और साथ ही साथ उसे वचन भी दिया कि वो हमेशा उसकी रक्षा करेगा। इस तरह स्कूल में खुशी खुशी रक्षाबंधन का त्योहार मनाया गया। अगले दिन सुबह जिस दिन रक्षाबंधन था उस दिन भी सभी सब्जियां बहुत सुंदर सुंदर तैयार थीं।
और अपने अपने भाइयों को राखी बांध रही थी। वहीं पर कद्दू ने भी अपनी गुल्लक तोड़कर अपनी बहन के लिए बहुत ही प्यारा उसकी पसंद का स्कूल बैग लिया था। तुम्हें कैसे पता कि मुझे यही वाला बैग चाहिए था? हम्म, मैं बहुत खुश हूँ।
वो इसलिए क्योंकि मैं रोज तुम्हें देखता था, जब भी तुम उस दुकान के आगे से जाती थी, तुम इस बैग को हमेशा देखती रहती थी, इसलिए मैंने सोचा कि तुम्हें यही गिफ्ट देना चाहिए।
ये बहुत प्यारा है मेरे भाई। उधर मूली पालक को अपने घर लेकर जाती है और अपने पूरे परिवार से मिलवाती है। वो लोग पालक से मिलकर बहुत खुश होते हैं और फिर पालक भी मूली को अपने घर लेकर जाता है। मुझे ये जानकर बहुत खुशी हो रही है कि इसने तुझे अपनी बहन बनाया है। मेरी कोई बेटी नहीं थी, अब मेरे पास बेटी है, मैं बहुत खुश हूँ। इसे अपना ही घर समझना और मुझे अपनी माँ, जब दिल आए तब यहाँ चली आना। हम्म, त्योहार नाम से नहीं दिल से मनाया जाता है और हम सब तुम्हें दिल से अपनी बेटी मानते हैं। मुझे भी बहुत खुशी हो रही है कि अब मेरे पास भी एक प्यारा सा भाई है जिसे मैं बहुत तंग करूंगी और उससे बहुत सारी फरमाइश भी करूंगी। मूली पालक इधर उधर दौड़ रहे थे और पालक का परिवार ये देखकर खुश हो रहा था। सारी सब्जियों ने मिलजुल कर राखी का त्योहार बहुत ही धूमधाम से मनाया और अगले दिन सारी सब्जियां आपस में बैठकर मिले हुए गिफ्ट को एक दूसरे को दिखा रही थी और फिर अगले साल के रक्षाबंधन की प्लानिंग करते हुए वो सब हंसने लगे और फिर बाद में सब अपने अपने घर को चले गए।